हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो नंबर वन स्टडी इस विडियो में हम देखेंगे ग्लास 7 मैट के बुक का चाप्टर नंबर वन इंटीजर इस चाप्टर की एकसरसाइज 1.1 का क्वेशन नंबर 4 हम इस विडियो में सौल करेंगे सो देखते question number 4 क्या है यहाँ पे आपको बोला है a plane is flying at the height of 5000 meter above the sea level अब यहाँ पे देखो यह sea level है यहाँ से यह देखो यहाँ पे 0 दिखा रहा है तो यहाँ से उपर तक कितनी height पर fly कर रहा है aeroplane 5000 ठीक है at a particular point it is exactly above a submarine floating 1200 meter below the sea level at a particular point बोला है मतलब कभी एक point पे आके यह जो plane है submarine के एकदम उपर आ जाता है ठीक है और submarine कहाँ flood कर रही है sea level के नीचे below बोला है नीचे 1200 meter अब देखो इन words को देखकर ही आपको समझ जाना है जैसे कि above बोलता है या फ़र below अगर बोला जाता है तो आपको यह जो number दिया रहता है इसको plus के साथ लेना ठीक है मतलब यह हो जाएगा 5000 meter ठीक है यहाँ तक यह vertical distance अब दीक इसका answer कैसे होगा सबसे पहले तो लिखेंगे plane is flying at the height 5000 meter plane कहां fly कर रहा है 5000 meter फिर लिखेंगे सबमरीन का depth of submarine कितने है 1200 meter below है बिलो है इसलिए minus का sign आएगा ठीक है फिर आएगा next the vertical distance between plane and submarine अब vertical distance निकालना है तो क्या करेंगे दोनों को यहाँ पे subtraction करेंगे दोनों की 5000 meter में से minus 1200 meter को subtract कर लेंगे तो यहाँ पे देखो फिर से same same sign है minus minus तो दोनों का होगा plus और next step में क्या आएगा 5000 meter as it is minus minus plus और यह हो जाएगा bracket open 1200 meter दोनों को प्लस कर लेंगे कितना है प्लस करने के बाद 6200 meter ठीक है प्लस आता है न 5000 में कितना प्लस करना है 1200 तो यह ऐसे प्लस होगा 0025 प्लस 1 6 तो कितना आता है 6200 meter यहाँ पे मारा question number 4 complete हो गया इसका final answer कैसे लिखेंगे the vertical distance between plane and submarine कितना होगा 6200 meter अब question number 5 करेंगे next video में अगर video अच्छी लगी हो helpful लगी हो तो video को लाइक करना अपने friends के साथ share करना और चानल को subscribe जरूर करना थेंक्यू